Hi guys, welcome. मैं हूं नीतू फ्रॉम prishu_lifestyle से। I hope you all guys are doing well. तो अगेन आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ meesho haul. मैंने मीशो से कुछ sari, suit and lehenga purchase किया है। मैं उन्हीं का रिव्यू आपके साथ शेयर करूँगी। आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो गाइस, वीडियो ज़रा सा भी यूज़फुल लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्रिप्शन एकदम फ्री है, तो गाइस प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। मेरी रिसेंट अपडेट्स के लिए मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है prishu_lifestyle। आपको मेरे सारे प्रोडक्ट्स की फ़ोटोज़ वहाँ पर मिल जाएंगी, तो गाइस फॉलो कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। Let's get started. तो जो फर्स्ट आइटम मैंने पिक किया है वो है ये कुर्ता शरारा सेट। बहुत ही प्यारा सेट है गाइस। कुर्ता और शरारा पर मिरर वर्क हो रखा है। तो सबसे पहले हम कुर्ता देखेंगे। ये देखिए, कुर्ते में हमें राउंड नेक मिल जाएगा और इसकी ये स्लीव्स फुल स्लीव्स है। यहाँ पर आप देखेंगे तो ये बेल स्लीव्स हैं, बहुत ही सुंदर लगती हैं। और यहाँ नीचे आपको गोटा पट्टी लेस मिल जाएगी। पूरे कुर्ते में आपको इस तरह का मिरर वर्क मिल जाएगा और ये फॉल्स मिरर है और मिरर को इस तरह से थ्रेड से अच्छे से फिक्स किया हुआ। और नीचे बॉर्डर में आपको इस तरह का मिरर वर्क मिल जाएगा। बैक से एकदम प्लेन है। कलर तो आप देख ही रहे हैं, रेड कलर का कुर्ता है। जैसा कलर आपको स्क्रीन पर दिख रहा है सेम वैसा ही है। बहुत ही सुंदर सेट है गाइस। मटेरियल है इसका रेयॉन। इसमें मेरा साइज़ है लार्ज। आप 44 बर्थ साइज़ तक इसे ऑर्डर कर सकते हैं। ये स्ट्रेट कुर्ता है तो दोनों साइड में आपको इस तरह से कट मिल जाएंगे। इसके साथ हमें मिलता है ये शरारा। बहुत ही सुंदर सा शरारा है। इसमें हमें इस तरह से इलास्टिक मिल जाएगी। ऊपर से ये प्लेन है और नीचे जो इसका फ्लेयर है देखिए कितना है। और यहाँ पर आपको इस तरह का मिरर वर्क मिल जाएगा और नीचे बॉर्डर में आपको जैसे सूट में है उस तरह का मिरर वर्क मिलेगा। बहुत ही सुंदर शरारा है। इसका भी मटेरियल है रेयॉन और बैक से ये प्लेन है। जो भी मिरर वर्क है वो आपको फ्रंट में मिल रहा है। इसके साथ मिल रहा है हमें ये दुपट्टा। दुपट्टे पे इस तरह से गोटा पट्टी लेस है और बीच-बीच में आपको ये सीक्वेंस फ्लावर मिल जाएंगे। दुपट्टे की लेंथ 2 मीटर है और बहुत ही सॉफ्ट है। बहुत ही प्यारा सेट है गाइस। मुझे तो ये सेट काफ़ी पसंद आया। बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल है। मटेरियल इसका काफ़ी अच्छा है और देखने में भी बहुत ही क्लासी लुक दे रहा है, तो हाईली रिकमेंडेड।
अब जो नेक्स्ट आइटम मैंने ऑर्डर किया है वो है ये साड़ी। ये बंधेज प्रिंट की साड़ी है। इस प्रिंट की साड़ी मैं आपके साथ पहले भी शेयर कर चुकी हूँ। इस साड़ी का कोड मुझे मेरी एक सब्सक्राइबर है उन्होंने दिया था, और जब मैंने ये साड़ी पिक में देखी तो मुझे इतनी ज़्यादा पसंद आई थी कि मैंने ये सोचा था कि मैं इसे करवा चौथ पे वेयर करूँगी, पर उस समय ये आउट ऑफ स्टॉक थी। तो मैंने इस साड़ी का काफ़ी वेट किया और जब ये स्टॉक में आई तो मैंने इसे ऑर्डर किया। मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी इस साड़ी को लेकर, क्योंकि मुझे भी ये साड़ी बहुत ज़्यादा पसंद आ रही थी। मैंने इस साड़ी को जब रियल में देखा तो मैं बहुत ही ज़्यादा डिसअपॉइंट हो गई। साड़ी अगर आप कैमरे पर देखेंगे तो बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही है, आपको इसका कलर भी काफ़ी ब्राइट लग रहा होगा, रेड कलर लग रहा है, जबकि रियल में ये मरून कलर है। कलर बहुत ही ज़्यादा डल है और मटेरियल भी इसका बहुत ही हार्ड है। बिल्कुल भी अच्छी साड़ी नहीं है गाइस, मैं तो बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगी कि आप इसे बाय करें। इसमें से एक बहुत ही अजीब सी स्मेल आ रही है, आई I mean mean, ऐसा लग रहा है जैसे ये यूज्ड है। मैं आपको साड़ी दिखा देती हूँ, लेना ना लेना तो आप पर डिपेंड करता है, पर मैं तो इसे रिटर्न करूँगी क्योंकि मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आई। इसका मटेरियल है जॉर्जेट, साड़ी की लेंथ है 5.5 मीटर और पूरी साड़ी पर आपको इस तरह का बंधेज प्रिंट मिलेगा और साड़ी में इस तरह का बॉर्डर है। बॉर्डर की वजह से ये साड़ी मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग रही थी। पूरी साड़ी में आपको इसी तरह का बॉर्डर मिल जाएगा। इसमें आपको ब्लाउज़ पीस भी मिल जाएगा, जो कि ये प्लेन ब्लाउज़ पीस है इसके साथ।
अब जो नेक्स्ट आइटम मैं आपको दिखाने वाली हूँ वो है ये वाला सीक्वेंस लहंगा। उससे पहले मैं आपके साथ एक छोटी सी बात शेयर करना चाहती हूँ। मेरी एक सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने मुझे इस लहंगे का रिव्यू करने के लिए कहा था। इस बात को टू मंथ हो चुके हैं ऑलरेडी, लेकिन जब उन्होंने मुझसे कहा मैंने उसी समय इसे ऑर्डर किया था। उसके बाद ये मुझे टेन टू ट्वेंटी डेज़ में रिसीव हुआ। तो जब मुझे वो लहंगा रिसीव हुआ उस समय मेरी तबीयत काफ़ी ज़्यादा ख़राब थी, तो मैं वीडियो को अच्छे से शूट नहीं कर पाई हूँ। मैंने वीडियो शूट तो किया है लेकिन उस तरीके से नहीं किया है जैसे मुझे आपको दिखाना चाहिए। पर हाँ, जैसा भी है उससे आपको समझ में आ जाएगा कि लहंगा किस तरीके का है या फिर उसकी क्वालिटी कैसी है। फिर मैं ये नहीं समझ पा रही थी कि मैं इसको अपलोड करूँ कि ना करूँ, क्योंकि मैं इसे ढंग से शूट नहीं कर पाई थी। तो मैंने इस लहंगे को फिर से ऑर्डर किया और इसकी डिलीवरी टेन डेज़ बाद की दिखा रहा था कि मुझे टेन डेज़ बाद डिलीवर होगा। तो मैंने कहा चलो ठीक है, मैं इसका वेट कर लेती हूँ। मैंने इसका वेट किया, तो जब टेन डेज़ हो गए और लहंगा मुझे रिसीव नहीं हुआ तो मैंने ऐप में जाकर देखा कि क्या प्रॉब्लम है। तो वहाँ पर ये मेंशन था कि सेलर ने अपनी तरफ से ही डिलीवरी कैंसिल कर दी है। और जब सेलर कैंसिल कर देता है और आप फिर से उस प्रोडक्ट को बाय करने की सोचते हैं तो वो आउट ऑफ स्टॉक दिखाता है। पता नहीं ऐसा क्यों हो रहा है, मैं तो समझ नहीं पा रही हूँ। और गाइज़ ये फ़र्स्ट टाइम नहीं हुआ है, इस तरह से मेरे और भी ऑर्डर्स हैं जो कैंसिल हो गए हैं। ये सिर्फ मेरे साथ ही नहीं हो रहा है, I am sure ये और लोगों के साथ भी हो रहा होगा। अगर मैं फिर से ऑर्डर करती तो मुझे फिर से टेन डेज़ और वेट करना पड़ता और पता नहीं कब मुझे लहंगा रिसीव होता, कब मैं वीडियो शूट कर पाती और मैं कब अपलोड कर पाती। इसलिए मैंने सोचा कि जो मैंने पुराना शूट किया है मैं वही अपलोड कर देती हूँ। ये बहुत ही ख़राब सर्विस है जो मैंने मीशो में देखी है और किसी भी ऑनलाइन ऐप में मैंने इस तरह की सर्विस नहीं देखी है कि आपने कुछ ऑर्डर किया हो और सेलर ने उसे कैंसिल कर दिया हो, वो भी टेन ट्वेल्व डेज़ बाद। आप वेट कर रहे हैं कि हाँ ऑर्डर आ रहा है, ऑर्डर आ रहा है, लेकिन <laughs> फाइनली वो आपको मिलता नहीं है। तो चलिए बहुत सारी बातें हो गई हैं, अब देख लेते हैं कि ये लहंगा कैसा है। So this is the lehenga, it's a black sequins lehenga. इसमें आपको लहंगा और दुपट्टा मिलेगा। इसमें जो ऊपर का ब्लाउज़ पीस है वो लहंगे के साथ अटैच है। तो ये वेलवेट लहंगा है, इसमें आपको वेलवेट मटेरियल के ऊपर सीक्वेंस वर्क मिलता है। इसमें ऊपर की तरफ हमें बेल्ट मिल जाएगी और आप देख रहे हैं इसमें बहुत ही ज़्यादा सीक्वेंस है, सीक्वेंस के बीच में ज़रा सा भी गैप नहीं है। इस तरह से देखने में लहंगा बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा है और अगर इसमें कोई कमी होगी भी तो आप नहीं बता सकते हैं। लहंगे में जो वेलवेट फैब्रिक यूज़ किया गया है उसकी क्वालिटी बिल्कुल भी अच्छी नहीं है और जो इसमें सीक्वेंस यूज़ हुआ है उसकी भी क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है।
अगर हम फिनिशिंग की बात करें तो इसमें बीच-बीच में जो सीक्वेंस है उनकी डायरेक्शन अपवर्ड और डाउनवर्ड है। कुछ की डायरेक्शन ऊपर की तरफ है, कुछ की नीचे की तरफ है, जैसे यहाँ पर भी है। पता नहीं आपको क्लियरली शो हो रहा है कि नहीं, पर इसमें कई जगह पर इसी तरह से सीक्वेंस की डायरेक्शन अपवर्ड और डाउनवर्ड है। अब वेलवेट के नीचे मिलता है हमें कैन कैन, जो कि बहुत ही सॉफ्ट है और उसके नीचे हमें मिल जाती है एक और लाइनिंग। अब इसके साथ हमें मिलता है ये दुपट्टा, जिसकी लेंथ सवा दो मीटर है। पूरा दुपट्टा नेट का है, नेट अच्छी क्वालिटी का यूज़ किया गया है। इसके बॉर्डर पर आपको चारों तरफ सीक्वेंस मिल जाएगा। अब यहाँ पर जो सीक्वेंस यूज़ किया गया है उसमें आप देखेंगे कि फिनिशिंग बिल्कुल भी नहीं दी गई है और पता नहीं आपको क्लियरली दिख रहा है कि नहीं। इन्होंने यहाँ पर सीक्वेंस को कट करके सीधे थ्रेड से स्टिच कर दिया है। कॉर्नर्स बहुत ज़्यादा शार्प हैं, बिल्कुल भी फिनिशिंग नहीं है। आई I mean mean, ऐसा कौन करता है, मैंने तो कभी नहीं देखा कि किसी भी दुपट्टे के कॉर्नर्स को अच्छे से स्टिच ना किया गया हो। और इसको आप देखेंगे इसकी कटिंग भी अच्छे से नहीं हुई है, कहीं पे ज़्यादा कट है, कहीं पे कम कट है। आप देखिए, शायद अब आपको ठीक से दिख जाएगा। बहुत ही गंदी फिनिशिंग है गाइस। पूरा दुपट्टा इसी तरह का है, इसमें बिल्कुल भी फिनिशिंग नहीं है, कटिंग तक ठीक से नहीं की गई है। अब इसमें आपको सीक्वेंस का थोड़ा सा मटेरियल दिया हुआ है, जिसे आप अपनी ब्लाउज़ की स्लीव्स पर लगवा सकते हैं, नेक पर लगवा सकते हैं, जैसा कि इस पिक में दिया हुआ है। और इसके साथ ये थोड़ा सा प्लेन ब्लैक मटेरियल भी दिया हुआ है, जिससे आप अपना ब्लाउज़ निकाल सकते हैं। देखिए गाइस, लहंगे में फ्लेयर बिल्कुल भी नहीं है, इसके नीचे कैन कैन लगा हुआ है, फिर भी इसमें फ्लेयर बिल्कुल भी नहीं है। तो विदाउट फ्लेयर कोई भी लहंगा अच्छा नहीं लगता है। लुक वाइज लहंगा काफ़ी अच्छा है, लेकिन अगर बाय करने की बात करें तो मैं आपको बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगी कि आप इसे बाय करें। कोई मुझे थाउजेंड रुपीज़ में भी ये देगा तो मैं इसे बिल्कुल भी बाय नहीं करूँगी।
तो गाइज़ मैंने आपको ये लहंगा दिखाया, आपने देख लिया कि ये किस तरह का है। लहंगा लुक वाइज बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, बहुत ही प्यारा लग रहा है, लेकिन जो ये सीक्वेंस लहंगा है इसमें कैन कैन थोड़ा हार्ड होना चाहिए था, क्योंकि जो सीक्वेंस है वो बहुत ही डेंस है, बहुत ही ज़्यादा सीक्वेंस है इसमें, उसकी वजह से लहंगा थोड़ा सा हैवी है। और अगर लहंगा हैवी है तो उसके नीचे जो कैन कैन है वो थोड़ा सा हार्ड होना चाहिए था। इन्होंने काफ़ी सॉफ्ट कैन कैन दिया है, जिसकी वजह से लहंगे का फ्लेयर दिखाई नहीं दे रहा है। लहंगा एकदम आपको स्ट्रेट सा लगेगा, क्योंकि कैन कैन तो काफ़ी लाइट है तो वो लहंगे को फ्लेयर नहीं दे पा रहा है, जिस वजह से मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। अगर किसी लहंगे में फ्लेयर नहीं है तो वो किसी काम का लहंगा नहीं है, फिर वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। सेकेंडली, लहंगे में जो सीक्वेंस है उनकी डायरेक्शन कुछ अपवर्ड है, कुछ डाउनवर्ड है, तो वो एक जैसे नहीं है कि हाँ सारे अपवर्ड हों या सारे डाउनवर्ड हों। तो मुझे ये भी एक ड्रॉबैक लगा। मुझे ये समझ नहीं आया ऐसा क्यों है, पर ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है अगर आप उसे पास से देखें, लेकिन अगर आप उसे दूर से देख रहे हैं तो वो पता ही नहीं चल रहा है कि ऐसा भी कुछ है। थर्ड जो इसका दुपट्टा है उसमें जो आप इसका बॉर्डर देखेंगे वो सीक्वेंस का है, लेकिन ऐसा लग रहा है जैसे सीक्वेंस को, जैसे सीक्वेंस के मटेरियल को कट करके और बॉर्डर पे लगा दिया गया है। तो गाइज़ अगर आप 3000 इन्वेस्ट कर रहे हैं तो वो दिखना भी चाहिए, और अगर फिनिशिंग ही नहीं होगी तो कुछ भी देखने में अच्छा नहीं लगेगा। तो लुक वाइज लहंगा बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, लेकिन अगर आप उसकी क्वालिटी देखें और उसकी फिनिशिंग देखें, मटेरियल देखें, वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। लुक वाइज लहंगा बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, अगर आपके लिए लुक मैटर करता है तो आप इस लहंगे को बाय कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इसकी क्वालिटी, मटेरियल और इसकी फिनिशिंग को देखेंगे तो ये लहंगा बिल्कुल भी वर्थ नहीं है कि आप इसे बाय करें। और इसका प्राइस है 2600, ये बिल्कुल भी वर्थ नहीं है कि आप इसमें इन्वेस्ट करें। तो गाइज़ मैंने आपको जो भी चीज़ें दिखाई हैं उसका मैंने एकदम ऑनेस्ट रिव्यू दिया है। अब आपके ऊपर है कि आप उसे बाय करना चाहते हैं या नहीं। अगर आप इसमें से कुछ भी बाय करना चाहते हैं तो कोड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहां जाकर उसे चेकआउट कर सकते हैं। तो गाइज़ ये था आज का वीडियो। आई होप आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। मेरी रिसेंट अपडेट्स के लिए मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है prishu_lifestyle। तो गाइज़ ये था आज का वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।